हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम धीरज मोहन द्विवेदी एंड स्वागत है आपके फेवरेट चैनल Magnet Brains पर। Magnet Brains एक ऐसा चैनल जहां पर आपको मिलता है बिल्कुल फ्री ऑनलाइन एजुकेशन और वो भी एक क्वालिटी एजुकेशन। ठीक है, आपको एक और बताना चाहता हूं कि Magnet Brains पर किंडरगार्टन से लेकर के क्लास 12 तक के सारे बुक्स एंड ई बुक्स अवेलेबल हैं, है ना। तो उसको लेने के लिए क्या करना है, आपको सिंपल डिस्क्रिप्शन में आप जाएं, वहां पर आपको एक फॉर्म मिलेगा, उस फॉर्म को आप फिलअप करें, फिर जो हमारी टीम है वो आपसे कॉन्टैक्ट करेंगी। ठीक है, तो ये जो बुक्स अवेलेबल है वो डिफरेंट सेगमेंट्स में कैटेगराइज्ड है। ठीक है, लाइक सैंपल पेपर बुक्स हो गए आपके, एमसीक्यू बुक्स हो गए, ऐसे डिफरेंट सेगमेंट्स में आपको ये बुक्स मिलेंगे, तो आपके लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा। ठीक है, तो आप सिंपल फॉर्म फिलअप करें, बाकी टीम आपसे कॉन्टैक्ट करेंगी। चलें, तो आज की वीडियो में हम शुरू करने वाले हैं बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक। तो क्या करने वाले हैं, आपके class 12 physics का जो चैप्टर है, chapter number 9, that is ray optics and optical instrument का topic, that is refraction through convex spherical surface. ठीक है, यहां पर अब अपना शुरू हो चुका है refraction through कर्व सरफेस। अभी तक जो हमने डिस्कस किया था इसके पहले वो था आपका प्लेन सरफेस के थ्रू refraction. अब हम शुरू कर रहे हैं किसी स्फेरिकल सरफेस के थ्रू refraction कैसे होता है। ठीक है, तो उसमें आज की वीडियो में हम बात करेंगे refraction through convex spherical surface. ठीक है, तो अगर किसी को दिक्कत हो कि भैया ये convex स्फेरिकल सरफेस क्या होता है, कॉन्केव क्या होता है, तो Previous Video मेरा उसी का है, है ना, वो जाके देखें, देन इसको देखेंगे, then you feel more comfortable. ठीक है, चलो तो अभी जो शुरू करते हैं अपन refraction through convex spherical surface. ध्यान देना आप लोग यहां पर देखो, पहला अपन कर रहे हैं refraction from rarer to denser medium, मतलब ऑब्जेक्ट रखा होगा रेयरर मीडियम में, तो वहां से रेज निकली होगी और रिफ्रैक्ट होकर के डेंसर मीडियम में गई होगी। क्लियर है? ठीक है, चलो तो यहां पर जब आपका convex स्फेरिकल सरफेस होता है और रेज ऑफ लाइट अगर रेयरर से डेंसर में जाती है तो दो पॉसिबिलिटी बनती है, या तो आपका रियल इमेज बनता है ऑब्जेक्ट का या फिर वर्चुअल इमेज भी बनता है। वो डिपेंड करेगा कि ऑब्जेक्ट को रेयरर मीडियम में कहां पर रखा है आपने, वो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस पर डिपेंड करता है। ठीक है, तो अभी यहां पर हम पहला केस देखेंगे फॉर रियल इमेज, जब रियल इमेज बनेगी। ठीक है, अब देखो ध्यान से, मैं ले रहा हूं यहां पर convex स्फेरिकल सरफेस। तो पहली बात यह कि convex स्फेरिकल सरफेस तभी बोलोगे जब उसका convex वाला सरफेस रेयरर मीडियम की तरफ फेस कर रहा हो, मतलब ये आपका रेयरर मीडियम होना चाहिए। तो convex वाला रेयरर की तरफ फेस कर रहा है तो ही इसको बोलेंगे convex स्फेरिकल सरफेस। ठीक है, ये मैंने बताया हुआ है Previous Video में। ठीक है, चलो अभी ध्यान देना, ये आपका मान लिया मैंने प्रिंसिपल एक्सिस। ठीक है, अब ये जो आपका convex स्फेरिकल सरफेस है इसका सेंटर यहां मान लिया मैंने, है कि नहीं भाई? ये आपका स्फेरिकल सरफेस का एक पार्ट है, ठीक है। तो अगर कंप्लीट करेंगे तो एक सर्कल बनेगा ना, एक स्फीयर बनेगा ना, स्फीयर, उसका सेंटर ये है, ठीक। चलो अब मैंने ऑब्जेक्ट को रखा, एक पॉइंट ऑब्जेक्ट को लिया मैंने यहां पर ओ, ठीक। अब आपको ये तो पता ही है कि इंसिडेंट रेज ऑब्जेक्ट से निकलती है, तो यहां पर लिया मैंने ये इंसिडेंट रे, ठीक। अब देखते हैं कि यहां पर refraction कैसा होगा, तो उसके लिए आपको इस पॉइंट पर नॉर्मल बनाना होगा, और किसी भी कर्व सरफेस पर अगर अपन को नॉर्मल बनाना हो तो उसको ज्वाइन कर दो सेंटर ऑफ कर्वेचर से। ये मैंने ज्वाइन कर दिया सेंटर ऑफ कर्वेचर से, तो ये हो गया आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस, ठीक है ना। चलो आप बताओ, ये रेयरर है तो ये डेंसर मीडियम होगा, ठीक है। मान लो इस रेयरर मीडियम का एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स N1 है और इसका एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स N2 है, क्लियर है, ठीक है। अब बताओ, रे ऑफ लाइट अगर रेयरर टू डेंसर आती है तो वो टुवर्ड्स द नॉर्मल बेंड करती है ना, तो ये देखो टुवर्ड्स द नॉर्मल मतलब ये बेंडिंग हो गई, बोलो हाँ है ना, ठीक। चलो तो एक आपका रिफ्रैक्टेड रे तो ये रहा, अब एक और रिफ्रैक्टेड रे चाहिए तभी इमेज बन पाएगी, ठीक है। तो यहां देखो एक रिफ्रैक्टेड रे मैंने बिल्कुल प्रिंसिपल एक्सिस के अलोंग ले लिया मैंने, हाँ है ना। अब बताओ इस पॉइंट पर जैसी आके हिट करेगी उसमें कोई बेंडिंग नहीं होगी, वो सीधे निकल जाएगी। अब तुम बोलोगे सर ऐसा क्यों? देखो ये जो आपका पॉइंट है यहां पर जरा नॉर्मल बनाओ, तो नॉर्मल बनाएंगे तो इस पॉइंट को ज्वाइन करेंगे सी से, तो आप बताओ यही आपका प्रिंसिपल एक्सिस भी आपका क्या होगा, आपका नॉर्मल। तो आप बताओ नॉर्मल के अलोंग इंसिडेंट रे है, है कि नहीं? तो एंगल ऑफ इंसिडेंस जीरो डिग्री है, तो एंगल ऑफ refraction भी कितना होगा, जीरो होगा, ठीक है। ये याद करो आप लोगों ने प्लेन सरफेस में देखा होगा कि अगर आपका इंसिडेंट रे परपेंडिकुलरली फॉल होता है तो बिना किसी बेंडिंग के सीधे निकल जाता है ना वो, क्योंकि वो अलोंग नॉर्मल होता है वो। यहां भी वही केस है, ठीक है। तो अलोंग नॉर्मल अगर हम जाते हैं तो वो बिना किसी बेंडिंग के सीधे निकल जाएगा। तो आप बताओ ये भी आपका रिफ्रैक्टेड रे ही कहलाएगी और ये आपका रिफ्रैक्टेड रे, दोनों आकर के यहां पर मीट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, ठीक। तो अब बताओ यहां पर इमेज बन जाएगी ना इस ऑब्जेक्ट की, क्लियर। चलो अब देखो ध्यान से यहां पर, ये तो हो गया आपका रे डायग्राम, है ना। अब मेरी बात को सुनो, मैं यहां पर एक रिलेशन निकालना चाह रहा हूं between object distance, image distance and radius of curvature of this spherical surface. मतलब u, v और r के बीच में एक रिलेशन निकालना चाह रहा हूं जिसके ऊपर न्यूमेरिकल्स आते हैं, ठीक है, और इसका derivation भी एग्जाम में आता है, ठीक है ना। चलो अब ध्यान देना आप लोग यहां पर, आप बताओ ये तो अगर मैं P मान लूं, ठीक है, तो ये होगा ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, ये होगा रेडियस ऑफ कर्वेचर, ये होगा इमेज डिस्टेंस, होगा ना, ठीक है। चलो अभी करते हैं अपन, अभी ध्यान देना आप लोग। यहां पर एक काम करो, तुम ये बताओ जरा सोच के, यहां पर मुझे लगाना होगा स्नेल्स लॉ, तो यहां पर ये एंगल ऑफ इंसिडेंस है, ये एंगल ऑफ refraction होगा कि नहीं होगा बोलो, ठीक है, आपका नॉर्मल और रिफ्रैक्टेड रे के बीच का एंगल, ठीक है। चलो अब देखो ध्यान से यहां पर, यहां पर मान लो कि ये जो ऑब्जेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट पे ये एंगल अल्फा बन रहा है, ये इमेज पे एंगल बीटा बन रहा है, और सेंटर ऑफ कर्वेचर पे मान लो गामा मिल रहा है, है कि नहीं, ठीक है। अब देखो ध्यान से, इस पॉइंट ऑफ इंसिडेंस को आप एम मान लो, ठीक है। चलो अब जरा ध्यान से देखना आप लोग, देखो ये आपको एक ट्रायंगल दिख रहा है, एमसीआई ट्रायंगल दिख रहा है आपको, एमसीआई है ना, ठीक है। अब बताओ इन ट्रायंगल एमसीआई में ये एक्सटीरियर एंगल है कि नहीं, ठीक है, तो एक्सटीरियर एंगल अंदर के ऑपोजिट इंटीरियर एंगल के सम के बराबर होता है ना, बचपन याद करो, प्रॉपर्टी पढ़ी होगी ज्योमेट्री में, ठीक है। Exterior angle are always equal to opposite, sorry sum of opposite two interior angles, ठीक है। तो यहां पर बताओ देख के, क्या हम यहां पर गामा को लिख सकते हैं आर प्लस बीटा? हां लिख सकते हैं, ठीक है। This is by exterior angle property, exterior angle property, clear, ठीक है। चलो यहां से क्या तुम आर की वैल्यू लिख सकते हो गामा माइनस बीटा? हां लिख सकते हैं, इसको यहां शिफ्ट कर दो, गामा माइनस बीटा हो जाएगा, ओके। इसको दे दो इक्वेशन नंबर वन, क्लियर। नाउ इसी तरीके से मैं एंगल ऑफ इंसिडेंस की वैल्यू भी निकालूंगा मैं, ठीक है। अब देखो यहां पर ध्यान देना, ये आपको ट्रायंगल दिख रहा है O M C, O M C, इसमें ये बाहर का एंगल है कि नहीं, और ये अंदर के दो एंगल्स हैं, तो क्या मैं बोल सकता हूं I equal to alpha plus gamma, ठीक है। Again since I equal to alpha plus gamma, है कि नहीं? या फिर इसको ऐसा लिख दें क्या अच्छा रहेगा, मैचिंग मैचिंग, क्या गामा प्लस अल्फा लिख दो। अरे अल्फा प्लस गामा लिखो या गामा प्लस अल्फा लिखो, बात तो बराबर ही है ना यार, ठीक है। तो गामा प्लस अल्फा है ना, ये भी किससे हुआ, एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी से हुआ, ठीक है। इसको इक्वेशन नंबर टू दे दिया मैंने, क्लियर है, ठीक है। अब देखो ध्यान से, मैं इस पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पर स्नेल्स लॉ अप्लाई कर रहा हूं। देखो ध्यान से, by Snell's law, by Snell's law क्या होता है Snell's law? Sine I upon sine R is equal to refractive index. अब किसका लेंगे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स? जिसमें लाइट जाएगी, किसमें जा रही है? डेंसर में जा रही है। ये सेकेंड मीडियम है हमारा with respect to first medium. तो आप बताओ इसको एन टू वन लिख सकते हैं ना, refractive index of second with respect to first, और इसको हम लिख सकते हैं N two by N one, है ना। तो एन टू वन को लिखते हैं हम लोग N two by N one, ठीक है। तो refractive index of medium two with respect to one को लिख सकते हैं absolute refractive index of medium two upon absolute refractive index of medium one. ये मैंने बताया हुआ है in the topic refractive index में, ठीक है। चलो अब देखो ध्यान से, ये जो आपका आई और आर है ना, ये बहुत स्मॉल है, ठीक है। ये तो मैंने आपको इतना दिखा दिया, लेकिन ये एंगल बहुत स्मॉल होते हैं। तो अगर एंगल बहुत स्मॉल होता है ना, तो यहां पर आप साइन आई को आई मान सकते हो, ठीक है। तो यहां पर sine I by sine R को आप आई अपॉन आर भी मान सकते हो, ठीक है। तो ये आप लोगों ने मैथ्स में सीखा होगा आप लोगों ने, और बहुत बार यूज भी किया होगा कि स्मॉल एंगल अगर होता है ना, तो sine I by sine R जो है, ठीक है, उसको हम आई बाई आर भी ले सकते हैं। Is it clear? ठीक है। चलो तो एक काम करो, यहां पर ध्यान देना, देखो ध्यान से, ये ले लिया मैंने आई अपॉन आर, पहले बोल लेते हैं for small angle, for small angles, ठीक है। यहां पर हम साइन आई को ऑलमोस्ट इक्वल टू आई, मतलब ऐसा बोल दो बेटर रहेगा, sine I by sine R को आप ऑलमोस्ट आई बाय आर लिख सकते हो, ठीक। चलो तो अब देखो ध्यान से, यहां पर इसको लिख दिया I by R is equal to N two upon N one.
Is it clear? ठीक है, चलो अब देखो ध्यान से यहां पर क्या करेंगे हम लोग। यहां पर देखना, ये जो आपका आई है, ठीक है, ये जो आपका आई है, मुझे यहां पर क्या करना होगा, इस आई को रिप्लेस करना होगा गामा प्लस अल्फा से, और इस आर को रिप्लेस करना होगा गामा माइनस बीटा से। ठीक है, रिप्लेस करें। चलो आप उसी के लिए तो वैल्यू निकाल के रखी है अपन ने, है ना। ठीक है, तो आई को रिप्लेस कर रहा हूं मैं किससे, गामा प्लस अल्फा से, और आर को रिप्लेस कर रहा हूं किससे, गामा माइनस बीटा से, हाँ है ना। ठीक है, इक्वल टू क्या चल रहा है आपका, N two by N one. Clear? ठीक है, अब हम क्या करेंगे, क्रॉस इनटू करेंगे यहां पर। चलो अगले पेज में करेंगे क्रॉस इनटू, देखो ध्यान से, तो हो जाएगा gamma plus beta into N N one equal to, देखो ध्यान से, gamma plus alpha into N one. ओ ओ अभी दिक्कत हो जाती। ठीक है, चलो gamma plus alpha into N one equal to क्या है भाई, gamma minus beta into N two, gamma minus beta into N two. Clear? ठीक है, चलो अब देखो ध्यान से यहां पर, इधर आओ, देखो ये जो आपका गामा है, ये जो आपका अल्फा है, ये जो आपका बीटा है, इसको क्या करेंगे सुनो, ये जो पॉइंट एम है ना, यहां से परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दो। कर दिया मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉप, इसे आप एन मान लो। और वो सुना है फॉर्मूला तुम लोगों ने कि theta equal to arc upon radius, सुना है ना आप लोगों ने? तो आप बताओ ये एंगल जो है आपका थीटा, इसको थीटा मानो, थीटा इक्वल टू आर्क। अब तुम बोलोगे सर ये आर्क नहीं है, अरे भाई ये स्मॉल एंगल है, तो आर्क और कॉर्ड में ज्यादा फर्क नहीं होता। ठीक है, तो यहां पर आप अल्फा को लिख सकते हो परपेंडिकुलर बाय बेस, हाँ है ना। तो यहां पर अल्फा को लिखेंगे हम लोग theta, theta equal to arc upon radius वाला फॉर्मूला। इस एमएन को हम रेडियस मान सकते हैं because ये एंगल बहुत स्मॉल है। ठीक है, तो यहीं पर मैं लिख देता हूं अल्फा इक्वल टू हम लिख सकते हैं एमएन अपॉन ओएन। ठीक है, गामा को लिख सकते हैं हम लोग, देखो फिर से MN upon NC, NC, और बीटा को लिख सकते हैं हम लोग, बीटा को लिख सकते हैं हम लोग क्या, एमएन अपॉन एनआई, है कि नहीं। चलो ये रिप्लेस करें पहले, आओ अल्फा को लिखना है अपन को एमएन अपॉन ओएन। अच्छा पहले गामा लिखते हैं, गामा कितना है, एमएन अपॉन एनसी, M N upon N C, ठीक, प्लस अल्फा कितना है, तो अल्फा है आपका M N upon O N, M N upon O N, ठीक, और ये आपका एन वन चल रहा है इक्वल टू, देखो ध्यान से यहां पर फिर से गामा कॉपी कर दूं उसको, M N upon N C minus beta, beta की वैल्यू कितनी है भाई आपका एन आई अपॉन, सॉरी ये मैंने लिखा ही नहीं पूरा आपका यहां पर, एक मिनट, बीटा की वैल्यू कितनी होगी M N upon N I ना, ठीक है चलो, तो M N upon N I beta की value M N upon N I, ठीक है चलो, एन टू चल रहा है एन टू। अब बताओ यहां से एम एन कॉमन, यहां से M N common, cancel out ना, ठीक है, तो one upon N C plus one upon O N into N one equal to one upon N C minus one upon N I into N two, clear, ठीक है चलो अब ध्यान देना आप लोग यहां पर, इधर देखो, यहां पर जरा डायग्राम पे फिर से फोकस करना, यहां पर कर्वेचर बहुत ज्यादा नहीं होता, तो कर्वेचर स्मॉल होता है ना, तो ये एन और पी बहुत करीब होते हैं, तो आप एन को ऑलमोस्ट पी मान सकते हो। तो ये जो आप बोल रहे हो ना ओ एन, ओ एन को आप ओ पी बोल सकते हो, ये जो बोल रहे हो ना सी एन, सी एन को आप सी पी बोल सकते हो, और ये जो बोल रहे हो ना एन आई, एन आई को आप पी आई बोल सकते हो। मतलब कुल मिलाकर के एन को पी से रिप्लेस कर दो, क्योंकि वो दोनों बहुत करीब हैं, ठीक है। तो यहां देखो, यहां पर हम बोलेंगे कि since curvature are very small, ठीक है, तो यहां पर हम क्या बोलेंगे कि यहां पर N is near to P, ठीक है, very near to P actually, लेकिन ठीक है चलो अब बताओ, मतलब यहां पर हो जाएगा one upon PC, this become PC, ये हो जाएगा आपका ओपी, जहां जहां एन दिख रहा है ना वहां पर पी से रिप्लेस कर दो, ये हो जाएगा आपका पीसी, ये आपका वन अपॉन पी आई और ये आपका एन टू, क्लियर, ठीक है। चलो अब देखो ध्यान से क्या करना है अपन को, है ना। अब मैं पीसी, ओपी, पीसी, पीआई की वैल्यू पुट कर रहा हूं, आ जाओ देखो, ये जो आपका ओपी है ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है कि नहीं, तो क्या मैं ओपी को लिखूंगा यू, लेकिन साइन कन्वेंशन भी इस्तेमाल करना है, तो क्या लिखेंगे माइनस यू ना, क्या लिखेंगे? माइनस यू. ठीक, चलो तो आप बताओ यहां पर, अच्छा ये पीसी है, पीसी क्या एक्चुअली में? पीसी जो है वो रेडियस ऑफ कर्वेचर है, तो रेडियस ऑफ कर्वेचर जो आर होगा उसको हम प्लस में लिखेंगे ना, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट के अदर साइड में है, तो साइन कन्वेंशन के अकॉर्डिंग अदर साइड वाला क्या होता है? पॉजिटिव होता है। तो यहां पर पीसी प्लस आर होगा और पीआई प्लस वी होगा, इमेज की दूरी है कि नहीं, इधर वाली चीज पॉजिटिव होती है। चलो अब देखो ध्यान से, यहां पर पीसी होगा आपका प्लस आर, ओपी होगा आपका माइनस यू, ये आपका N one, one upon PC, PC की value R minus one upon PI, PI की वैल्यू कितनी? वी, ये आपका एन टू हो गया। ठीक, चलो अब देखो ध्यान से यहां पर, इधर देखना, यहां पर आर वाला एक तरफ करो जरा, ठीक है, तो ये बताओ N one by R plus, अच्छा ये माइनस हो गया, तो minus N one by U equal to, यहां पर हो जाएगा एन टू बाय आर, ठीक है, और ये minus N two by V. Clear? Now अब एक काम करो, एन टू बाई वी को इधर ले लो, एन टू बाई वी ये तो यहीं पर है, minus N one by U is equal to N two by R minus N one by R. ठीक, चलो तो अब देखो ध्यान से, यहां पर ये हो जाएगा N two upon V minus N one upon U, क्या मैं इसको लिख सकता हूं आर एलसीएम, तो N two minus N one, हाँ है ना, ठीक है। तो अब मैं इसको पहले लिख रहा हूं, इसको बाद में लिख रहा हूं, एक ही बात है। तो यहां पर और N two minus N one upon R is equal to what, N two upon V minus N one upon U. This is the formula, this is the relation between U, V and R. Is it clear? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, है ना। देखो कैसे इसको ध्यान रखते हैं, सुनो अभी बताओ रे ऑफ लाइट कहां से कहां गई है? रेयरर से डेंसर गई है ना, मतलब N1 से N2 गई है ना, मतलब फाइनल मीडियम N2 है। तो फॉर्मूला क्या होगा, देखो N1 से N2 गई है ना, तो N2 minus N1 upon R, फिर N2 के साथ V और N1 के साथ U नेगेटिव में। हमेशा ऐसी पैटर्न फॉलो होगा, तुम देखना अभी बाकी और जो केस करेंगे ना उस पर भी बिल्कुल सेम पैटर्न फॉलो होगा, हाँ है ना, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, N2 minus N1 upon R, मतलब फाइनल मीडियम का refractive index minus initial medium का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ठीक है, अपॉन आर इक्वल टू जो पहले लिखा हुआ है उसके साथ V और माइनस जो बाद में लिखा हुआ है उसके साथ U। ये पैटर्न फॉलो होगा, तुम देखना सारे केसेस में।
ठीक है कि नहीं है? चलो, तो ये पैटर्न समझना बहुत इंपॉर्टेंट है न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए कि वहां पर फॉर्मूला कैसे लिखें, रटना नहीं है अपन को, पैटर्न बना लो। ठीक है, चलो तो एक काम करें आप लोग, पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें। चले अब देखिए यहां पर नेक्स्ट जो केस होगा आपका फॉर वर्चुअल इमेज, है ना। मतलब अभी भी आपका जो refraction होगा वो रेयरर से डेंसर में ही होगा, लेकिन इस बार क्या कहानी होगी, यहां पर आपका वर्चुअल इमेज बनेगा। वर्चुअल इमेज का मतलब सेम साइड ही इमेज बनेगा, उसके लिए ऑब्जेक्ट को और करीब लाना होगा, तब ऐसा होगा। हाँ है ना? ठीक है, तो करें शुरू। चलो देखो ध्यान से, देखो यहां पर मैं बनाता हूं एक convex spherical refracting surface. तो आप जानते ही हैं ये आपका convex सरफेस की तरफ रेयरर होगा, ठीक है, ये आपका डेंसर है, ये आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स N1, इसका absolute refractive index N2, clear? ठीक है, ये आपका प्रिंसिपल एक्सिस। ओके, नाउ अब इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर यहां पर है, ठीक है। तो जैसा कि मैंने कहा आपसे कि ऑब्जेक्ट को और करीब रखना होगा तब जाके वर्चुअल इमेज बनेगा, ठीक है। चलो आओ ध्यान देना आप लोग, यहां पर मैं ऑब्जेक्ट को यहां पर रख रहा हूं, ठीक है। अब देखो यहां से लिया मैंने एक इंसिडेंट रे, है ना। अब क्या होगा, यहां पर बनाया मैंने नॉर्मल, तो नॉर्मल कैसे बनाते हैं, ज्वाइन करेंगे सी से, सो दिस इज नॉर्मल, ये देखो this is normal, clear. Now अब देखो जब ray of light rarer medium से डेंसर में जाती है तो बेंडिंग होती है टुवर्ड्स द नॉर्मल, तो ये मैंने टुवर्ड्स द नॉर्मल बेंड कराया, ठीक है। अब देखो ध्यान से, ये मैंने टुवर्ड्स द नॉर्मल बेंड कराया, देखो जाना चाहिए सीधा, लेकिन उसकी बेंडिंग हो गई नॉर्मल की तरफ, ठीक है। अब देखो यहां पर एक रे तो आपका ये हो गया रिफ्रैक्टेड रे, एक और लेते हैं अपन रिफ्रैक्टेड रे, ठीक है। देखो ये लिया मैंने इंसिडेंट रे, तो आपको मालूम है कि जब ये इसको स्ट्राइक करेगा तो यहां पर नॉर्मल यही प्रिंसिपल एक्सिस होगा, ठीक है। तो जो रे है वो बिना किसी डेविएशन के सीधे निकल जाएगी। तो आप बताओ ये जो आपका रिफ्रैक्टेड रे है और ये जो रिफ्रैक्टेड रे है, क्या इनका एक्चुअल में मिल पाना पॉसिबल है क्या? नहीं ना। तो हम क्या करेंगे, इनको प्रोड्यूस करेंगे। अब देखो इस रिफ्रैक्टेड रे को मैं प्रोड्यूस कर रहा हूं, और इस रिफ्रैक्टेड रे को भी मैं प्रोड्यूस करूँगा, तो यहाँ पर मीटिंग हो रही है ना, ठीक है। चलो, तो ये हो जाएगा इमेज, क्लियर। अब आप बताओ, यहाँ पर जो इमेज बन रही है वो ऑब्जेक्ट साइड में ही बन रही है, तो इसे कहते हैं virtual image. Is it clear? ठीक है, क्योंकि प्रोड्यूस करके हम बना रहे हैं। क्लियर? नाउ अब देखो ध्यान से आप लोग, यहाँ पर ये आपका इमेज, ये आपका ऑब्जेक्ट, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर। अब मैं फिर से यहाँ पर रिलेशन निकालने वाला हूँ between U, V and R. ठीक है, आओ देखो ध्यान से आप लोग, यहाँ पर एक काम करते हैं, तुम ये बताओ पहले, यहाँ पर एंगल ऑफ इंसिडेंस ये होगा ना, this is angle of incidence, और ये होगा आपका एंगल ऑफ refraction. क्लियर? ठीक है, अब आप देखो ध्यान से, ये अगर आपका आर है तो ये वाला एंगल भी आपका आर होगा ना, ये देखो ये छोटा वाला एंगल, ये बड़ा वाला एंगल क्या होगा, एंगल आई होगा, और ये छोटा वाला क्या होगा, आर होगा। क्लियर? ठीक है, अब देखो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे जो एंगल बनता है उसे हम क्या बोलते हैं, गामा। जो ऑब्जेक्ट पे एंगल बनता है उसे हम बोलते हैं अल्फा, और जो इमेज पे बनता है उसे कहते हैं बीटा। क्लियर है ना? प्रीवियस केस में हमने ऐसी बात की थी। ठीक है, चलो अब मुझे निकालना है relation between U, V and R. ठीक है, आओ अब मेरी बात को सुनना ध्यान से। तुम ये बताओ, पहले मुझे आई और आर की वैल्यू निकालनी होगी in terms of alpha, beta and gamma. तो उसके लिए जरा ट्रायंगल ऑब्जर्व करते हैं। देखो ध्यान से, आप ये बताओ, आपको अगर मैं इस पॉइंट को एम नाम दे दूँ तो ट्रायंगल एमओसी देखो, इसमें ये वाला बाहर का एंगल है कि नहीं, आई, और ये अंदर के ऑपोजिट दो एंगल है, तो एक्सटीरियर एंगल अंदर के ऑपोजिट टू इंटीरियर एंगल के सम के बराबर होगा। तो मैं लिख सकता हूँ क्या, I equal to alpha plus gamma. ठीक है, तो यहाँ पर देखो मैं लिख सकता हूँ since angle I equal to alpha plus gamma, या गामा प्लस अल्फा बोल देते हैं, एक ही बात है, है ना। ठीक है, चलो तो ये मैं बोला मैंने एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी से, एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी, क्लियर। ठीक है, अब देखो ध्यान से आप लोग यहाँ पर आगे, अब ये बताओ, ये आपका एंगल आर, तो ये वाला भी एंगल आर है वर्टिकली ऑपोजिट एंगल से। ठीक, अब देखो यहाँ पर ये वाला एंगल ये बीटा प्लस गामा के बराबर होगा कि नहीं होगा, देखो जरा ध्यान से। आप बताओ ट्रायंगल एम आई सी में ये आर बाहर का एंगल होगा, तो इस आर को लिख सकते हैं क्या हम लोग बीटा प्लस गामा, हाँ है ना, ठीक है। चलो तो यहां पर देखो आप ध्यान से, मैं आर को लिख सकता हूं गामा प्लस बीटा या बीटा प्लस गामा, जो बोलना है बोल सकते हो, ठीक है। ये भी अगेन एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी। चलो अब मैं यहां पर यूज करने वाला हूं स्नेल्स लॉ, ठीक है, ध्यान देना। एट पॉइंट एम मैं यूज करूंगा स्नेल्स लॉ। देखें एट एम है ना, एट एम। अब देखो ध्यान से यहां पर by Snell's law, by Snell's law देखो ध्यान से क्या होगा। स्नेल्स लॉ आप लोगों ने पढ़ा हुआ है ना, स्नेल्स लॉ क्या होता है? The ratio of sine of angle of incidence to sine of angle of refraction are always equal to constant, that is refractive index, ठीक है। तो अब देखो sine i by sine r, sine i by sine r is equal to refractive index. अब किसका लेंगे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स? जिसमें रे ऑफ लाइट गई है, मतलब वन से टू में गई है, तो हम टू का लेंगे refractive index with respect to one. तो यहां देखो refractive index of medium two with respect to one, जिसको हम लिख सकते हैं N two by N one, है कि नहीं? ठीक है, चलो अब देखो ध्यान से यहां पर ये जो आई और आर होते हैं ये बहुत स्मॉल एंगल्स हैं, और अगर स्मॉल एंगल होता है ना तो sine i by sine r को आई बाई आर भी लिख सकते हैं, ठीक है। चलो तो यहां पर ध्यान देना, for small angles, for small angles हम यहां पर बोल सकते हैं sine i upon sine r is nearly equal to I by R, ठीक है। तो मैं इसको रिप्लेस कर रहा हूं आई बाई आर से, therefore I by R is equal to N two by N one. Clear? Now अब हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, तो I, I into N one equal to R into N two. Clear? Now अब मैं क्या करने वाला हूं, आई और आर की वैल्यू ये पुट करेंगे अपन, ठीक है। आओ जरा देखो ध्यान से आप लोग, यहां पर देखना, इधर देखो आई की वैल्यू कितनी है, गामा प्लस अल्फा, ठीक है, इंटू एन वन, और आर की वैल्यू कितनी है, गामा प्लस बीटा, into N two. Clear? ठीक है, चलो अब देखो यहां पर ध्यान से, ठीक है, गामा, अल्फा और बीटा की वैल्यू कैसे निकालेंगे, ध्यान देना। इधर देखो, ये जो आपका अल्फा बीटा गामा है ये भी स्मॉल एंगल्स हैं, ठीक है, तो ये भी स्मॉल एंगल्स हैं, तो यहां पर ध्यान देना, मैं M से एक परपेंडिकुलर ड्रॉप कर रहा हूं, से दिस इज एन और ये आपका P है, ठीक है। चलो अब देखो ध्यान से, यहां पर अगर मैं बीटा की बात करूं तो ये स्मॉल एंगल है, और आपको मालूम है ना थीटा को लिख सकते हैं आर्क अपॉन रेडियस, और अगर ये स्मॉल एंगल होता है ना तो हम आर्क को एक कॉर्ड भी ले सकते हैं। देखो एक्चुअली में ये आर्क होना चाहिए, ठीक है, लेकिन आर्क या कॉर्ड एक ही चीज हो जाता है, मतलब नियरली सेम होता है अगर ये सेम एंगल होगा, सॉरी अगर ये स्मॉल एंगल होगा, ठीक है। तो अगर ये स्मॉल एंगल है तो हम इस एमएन को मान लेंगे आर्क और इसको क्या मान लेंगे, रेडियस। तो यहां पर मैं theta equal to arc upon radius का फॉर्मूला यूज करूंगा, जिसमें आर्क मैं एमएन को मानूंगा और रेडियस इस आईएन को मानूंगा, है कि नहीं, फॉर स्मॉल एंगल्स। क्लियर? ठीक है, तो यहां पर ध्यान देना, आप ये बताओ, since theta equal to arc upon radius होता है ना, ये फॉर्मूला आप लोग को मालूम है, ठीक है। अब देखो ध्यान से यहां पर फॉर स्मॉल एंगल, ठीक है, फॉर स्मॉल एंगल्स देखो मैं अल्फा को क्या लिख सकता हूं, तो अल्फा को लिख सकता हूं M N upon O N, M N upon O N, ठीक है। बीटा को क्या लिख सकता हूं मैं, मैं लिख सकता हूं M N upon I N, M N upon I N. और गामा को क्या लिख सकता हूं मैं, गामा को लिख सकता हूं M N upon C N, M N upon C N, M N upon C N. Clear? ठीक है, अब देखो ध्यान से यहां पर क्या करोगे, यहां पर अल्फा बीटा और गामा की वैल्यू पुट करोगे, ठीक है। चलो आओ मैं पुट करता हूं नेक्स्ट पेज में। तो गामा प्लस अल्फा मतलब M N upon C N plus M N upon O N, ठीक है। चलो तो यहां पर हो जाएगा आपका M N upon C N plus M N upon O N whole into N two equal to, sorry N one था आपका ये, ओके, अब ध्यान देना आप लोग यहां पर, तो गामा की वैल्यू पुट की मैंने M N upon C N, alpha M N upon O N into N one, फिर है gamma plus beta into N two. आओ तो अगेन गामा मतलब M N upon C N plus आपका बीटा है, बीटा होगा आपका इमेज वाला, मतलब M N upon I N whole into what, N two. Clear? ठीक है। अब देखो यहां पर एम एन कॉमन आएगा, एम एन कॉमन आएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। तो यहां पर देखो ध्यान से, one upon C N plus one upon O N whole into N one equal to one upon C N plus one upon I N whole into N two. Clear ना? अब हम क्या करेंगे, वैल्यूज पुट करेंगे। ठीक है, ध्यान देना आप लोग यहां पर, इधर देखो, यहां पर अगर मैं आपसे बोलूं वैल्यू पुट करने से पहले जरा ध्यान देना, ये कर्वेचर बहुत स्मॉल होता है, तो हम कहते हैं कि एन और पी बहुत करीब होते हैं, तो क्या मैं एन को पी मान सकता हूं? मतलब इनमें ज्यादा गैप नहीं होता। ठीक, तो यहां पर देखो, since n is very near to P, very near to P, तो यहां पर देखो जहां जहां n है वहां पर आप P रख दो, तो हो जाएगा one upon CP plus one upon OP whole into N one, यहां पर one upon CP plus one upon IP whole into N two. Clear? Now अब मैं वैल्यू पुट करूंगा विथ प्रॉपर कन्वेंशन। ठीक है, देखो ध्यान से, आप ये बताओ जो सीपी है वो रेडियस ऑफ कर्वेचर होगा कि नहीं होगा? ठीक है, और आप बताओ ये राइट साइड में लाई कर रहा है, मतलब ऑब्जेक्ट के अदर साइड में है, तो आपका रेडियस पॉजिटिव होगा ना। और ये जो ओपी है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, ये तो हम नेगेटिव लेंगे, माइनस यू, और इस बार इमेज डिस्टेंस भी क्या होगा, नेगेटिव होगा, क्योंकि वो ऑब्जेक्ट साइड में ही है। तो आपका u और v हम नेगेटिव में पुट करेंगे, लेकिन रेडियस हम पॉजिटिव पुट करेंगे। ठीक है, आओ देखो ध्यान से आप लोग यहां पर, ये सीपी आपका रेडियस है प्लस आर, ओपी आपका ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है, ये आपका माइनस यू, ठीक है, whole into N one. Now equal to one upon CP again plus R, one upon IP this is minus V, ये आपका एन टू। क्लियर? अब क्या करेंगे, एक तरफ हम ले जाते हैं किसको, आर को, है ना, और एक तरफ यू और वी को। ठीक है, ध्यान देना, इधर देखो ध्यान से आप लोग, पहले तो एक काम करो, क्रॉस सॉरी इसको अंदर मल्टीप्लाई करो, N one upon R, now ये हो जाएगा माइनस में minus N one upon U is equal to N two upon R, Now minus N two upon V. Clear? ठीक है, अब देखो ध्यान से यहां पर एन वन वी, अब देखो यहां पर क्या करो, एन टू बाई वी को ले आओ लेफ्ट में, और ये तो यहीं पर है एन वन अपॉन यू, और इसको ले जाओ राइट में, तो N two by R minus N one by R. ठीक है, अब यहां पर देखो आर एलसीएम आएगा तो एन टू माइनस एन वन और यहां पर N two by V minus N one by U. तो यहां पर अब मैं इसको पहले लिख रहा हूं मैं N two minus N one upon R is equal to N two by V minus N one by U. अब देखो यहां पर जब अपन ने रियल इमेज वाला केस किया था वहां पर भी आपको सेम फॉर्मूला मिला था, और जब वर्चुअल इमेज कर रहे हैं तो भी आपको सेम फॉर्मूला मिल रहा है। क्यों? क्योंकि यहां पर रे ऑफ लाइट रेयरर से डेंसर में जाती है। तो ध्यान रखना आप लोग हमेशा इस बात को, एक पैटर्न दिमाग में बिठा लो कि अगर कोई ray of light rarer to denser जा रही है, मतलब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1 एन वन से एन टू जा रही है, तो फॉर्मूला मालूम क्या होगा? देखो मैं बनाता हूं फॉर्मूला, ठीक है, पैटर्न को समझना। एन वन से एन टू, तो N two minus N one upon R plus sorry equal to N two by V minus N one by U. मैंने क्या बोला, 1 से 2 में गई है ना, तो N two minus N one upon R, ठीक है, इक्वल टू, फिर एन टू पहले था तो एन टू बाई वी, बाद में कौन है, N one minus N one by U. तो यहां देखो N two minus N one by R, फिर एन टू के साथ वी और एन वन के साथ यू, काम खत्म। ठीक है, चाहे रियल इमेज बने या वर्चुअल इमेज बने, formula will remain same. Is it clear? ठीक है, चलो तो ये तो हो गया आपका दो केस जब आपका refraction मैंने कराया rarer to denser through convex spherical surface. अब हम क्या करेंगे, यहां पर Convex Spherical Surface के थ्रू refraction स्टडी करेंगे जब रे ऑफ लाइट डेंसर से रेयरर में जाएगी, है कि नहीं? अभी हमने देखा क्या, रेयरर टू डेंसर, अब हम करेंगे डेंसर टू रेयरर, मतलब N2 से N1 में जाएंगे। क्लियर? ठीक है, तो एक काम करें आप लोग पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लें।
चलें अब देखिए यहां पर नेक्स्ट, अब मैं कराने जा रहा हूं refraction from denser to rarer medium. ठीक है, तो मैं फिर से लूंगा convex Spherical Surface, है ना। तो ध्यान देना आप लोग यहां पर, इधर देखो, इस बार मैं क्या करूंगा, एक सेकेंड देखो, इस बार मैं क्या करूंगा, मैं लूंगा यहां पर ऐसा सरफेस, लेकिन तुम बोलोगे सर ये तो कॉन्केव हो गया। नहीं, आपको यह पता होना चाहिए कि अभी तक मैंने रेयरर कहां है, डेंसर कहां है, यह बताया नहीं है मैंने। तो जब तक पता ना हो कि रेयरर कहां है, डेंसर कहां है, आप उसको convex या कॉन्केव नहीं बोल सकते। अब देखो, मुझे अगर इसको convex बनाना है तो convex साइड में क्या रखूंगा मैं, रेयरर, और ये क्या हो गया आपका डेंसर। तो हुआ ना ये convex, है कि नहीं? ठीक है, अब देखो ध्यान से यहां पर, तो ये आपका है N2 और ये है आपका N1। Clear? ठीक है, चलो अब देखो ध्यान से यहां पर, यहां पर इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर यहां पर कहीं होगा। ठीक है, अब मैं refraction कराने वाला हूं from denser to rarer medium. ठीक है, तो देखो ध्यान से, मैं ऑब्जेक्ट को प्लेस कर रहा हूं, मान लो यहां कहीं प्लेस कर देता हूं मैं ऑब्जेक्ट को। क्लियर? ठीक है, थोड़ा सा और दूर ले लेता हूं मैं, ये ले लिया मैंने ऑब्जेक्ट। क्लियर? ठीक है, अब देखो रे ऑफ लाइट जाएगी, है ना। अब बताना यहां पर नॉर्मल कैसे बनाएंगे, हम ज्वाइन करेंगे सी से, हम ज्वाइन करेंगे सी से। ठीक है, अब बताओ रे ऑफ लाइट जा रही है फ्रॉम डेंसर टू रेयरर, तो वो बेंड होती है अवे फ्रॉम द नॉर्मल ना। तो देखो जाना चाहिए सीधा, लेकिन नॉर्मल से दूर बेंड होगी, ये बेंड हो गई, है कि नहीं? क्या थोड़ा सा टिल्टेड है, थोड़ा सा और स्ट्रेट बनाता हूं मैं। ये हो गया आपका bending away from the normal. Clear? ठीक है, अब देखो ध्यान से यहां पर, ये आपका हो गया इमेज। क्यों इमेज? देखो ध्यान से, एक रिफ्रैक्टेड रे तो मैंने ये लिया, और एक और इंसिडेंट रे अगर अलोंग प्रिंसिपल एक्सिस लोगे तो आपको मालूम है ना इस पॉइंट पर नॉर्मल क्या होगा, ये खुद प्रिंसिपल एक्सिस एक नॉर्मल होगा, और नॉर्मल के अलोंग अगर इंसिडेंट रे जाती है तो बिना किसी डेविएशन के सीधे निकलती है ना।
हाँ है ना? ठीक, तो आपको यह पता भी है, अपन ने दो केस कर भी लिए हैं कि अगर कोई इंसिडेंट रे, ठीक है, प्रिंसिपल एक्सिस के अलोंग जाएगी, मतलब नॉर्मल के अलोंग है, तो वहाँ पर कोई बेंडिंग नहीं होती है, सीधे निकल जाती है वो। ठीक, चलो तो ये बताओ इमेज इस पॉइंट पर बन रही है ना? ठीक, चलो अब यहाँ पर भी मुझे रिलेशन निकालना है between U, V and R. ठीक है, तो उसके लिए पहले angle of incidence, angle of refraction, उसकी वैल्यू निकालेंगे अल्फा बीटा गामा के टर्म्स में, फिर स्नेल्स लॉ का इस्तेमाल करके सेम तरीके से काम करेंगे। शुरू करें? चलो देखो ध्यान से आप लोग यहाँ पर, आप ये बताओ यहाँ पर ये आपका इंसिडेंट रे, ये normal, this is angle of incidence, this is angle of incidence, clear? ये आपका होगा एंगल ऑफ refraction, क्लियर ना? ठीक है, अब आप देखो ध्यान से यहाँ पर, इधर देखो, ये आपका गामा, ठीक है, ये आपका अल्फा और ये आपका बीटा होता है, है कि नहीं? ठीक है, अब आप देखो ध्यान से यहाँ पर, आप बताओ पहले ये ट्रायंगल देखो, इसे पॉइंट एम मानो, ये ट्रायंगल एमओसी देखो, इसमें गामा बाहर का एंगल है कि नहीं? तो गामा को लिख सकते हैं क्या आई प्लस अल्फा लिख सकते हैं ना? ठीक है, तो यहाँ देखो ध्यान से, since gamma is equal to I plus alpha, तो यहाँ पर ये क्या होगा आपका बाय एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी, हाँ है ना? ठीक है, अब देखो यहाँ पर लेकिन मुझे क्या चाहिए, आई की वैल्यू, तो क्या मैं आई लिख सकता हूँ gamma minus alpha? Yes, equation number one, clear? ठीक है, अब आप देखो ट्रायंगल एम सी आई, ये ट्रायंगल दिख रहा है आपको, इसमें ये जो आर है ये बाहर का एंगल है, तो लिख सकते हैं क्या R equal to gamma plus beta? ठीक है, तो यहाँ से डायरेक्टली आर की वैल्यू मिल गई अपन को, गामा प्लस बीटा, ये आपका एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी से, ठीक है, ये आपका इक्वेशन नंबर टू, क्लियर? नाउ अब हम क्या करेंगे, स्नेल्स लॉ अप्लाई करेंगे। ठीक है, तो at M, at M by Snell's law, ध्यान दें आप लोग यहाँ पर बाय स्नेल्स लॉ, तो देखो स्नेल्स लॉ से हम क्या बोलेंगे यहाँ पर, sine I by sine R, sine I by sine R is equal to refractive index. किस मीडियम का लेंगे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स? जिसमें एंट्री हो रही है। इस बार मीडियम वन में एंट्री हो रही है टू से, तो वन का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लेंगे विद रेस्पेक्ट टू टू, जिसको मैं लिख सकता हूँ N one by N two.
Is it clear? ठीक है, चलो अब देखो, क्योंकि आई और आर बहुत स्मॉल एंगल्स होते हैं तो sine i by sine r को हम अप्रोक्सीमेटली आई बाय are ले सकते हैं। ठीक है, ध्यान देना। तो मैं यहां पर बोलूंगा since I and R are very small, are very small, तो यहां पर मैं sine i upon sine r को अप्रोक्सीमेटली आई बाय are लिख सकता हूं मैं। ठीक, तो यहां पर इसको लिखो आई बाय are, ठीक है, इज इक्वल टू आपका N one by N two हो गया ये। फिर क्रॉस इनटू करेंगे यहां पर हम लोग, है ना। तो ध्यान देना आप लोग यहां पर, इधर देखो, यहां पर किया मैंने I into N two equal to R into N one. अब देखो आई की वैल्यू कितनी निकाली मैंने, gamma minus alpha into N two, और आर की वैल्यू कितनी निकाली मैंने, gamma plus beta into N one. Clear? Now अब देखो यहां पर तुम लोग को मालूम है कहानी क्या करनी है अपन को। एम से परपेंडिकुलर ड्रॉप करेंगे, ये एन हो जाएगा, ये आपका पी है। तो आप बताओ देख करके यहां पर मैं डायरेक्टली काम कर लेता हूं, ठीक है। आप बताओ गामा को लिख सकते हैं क्या M N upon C N, ठीक है। अल्फा को लिख सकता हूं क्या मैं M N upon O N, beta को लिख सकते हैं क्या M N upon I N, है ना, ठीक है। चलो तो ये वाला काम करेंगे। क्यों करते हैं ऐसा हम लोग? क्योंकि स्मॉल एंगल्स हैं। वो तो मैंने आपको शो किया इतना बड़ा एंगल है, लेकिन ये बहुत छोटे एंगल्स होते हैं, तो वहां पर जो आर्क है, आर्क उसको हम कॉर्ड मानते हैं, अपन डिस्कस कर चुके हैं अभी इसको थोड़ी देर पहले, है कि नहीं, ठीक है। तो यहां पर देखो for small angles, for small angles यहां पर ध्यान देना, अल्फा को लिख सकते हो आप, अल्फा को M N upon O N, M N upon O N, beta को लिख सकते हो आप, आप M N upon I N, M N upon I N, और गामा को लिख सकते हो आप M N upon C N, ठीक है, M N upon C N. Clear? ठीक है। तो अब ये वैल्यूज यहां पर पुट करने हैं अपन को, ठीक है। आओ जरा नेक्स्ट पेज में करते हैं अपन। तो गामा की वैल्यू कितनी यहां पर है, gamma minus alpha into N two. तो एक काम करते हैं, देखो ध्यान से, हाँ, तो यहां पर गामा, गामा क्या होगा आपका, M N upon C N minus alpha है ना यहां पर, यस माइनस अल्फा। तो अल्फा होगा आपका एम एन अपॉन अल्फा का मतलब ऑब्जेक्ट, मतलब O N into N two equal to, यहां पर I think gamma plus beta है, यस, गामा का मतलब सेंटर ऑफ कर्वेचर वाला, M N upon C N plus, अब आपके पास क्या है आपका बीटा, बीटा मतलब इमेज वाला, M N upon I N, और होल इनटू क्या चल रहा है, एन वन चल रहा है, देखो ध्यान से, यस ओके। अब बताओ एम एन कॉमन आया, एम एन कॉमन आया, कैंसिल आउट, तो one upon C N minus one upon O N whole into N two equal to, यहां पर है आपका one upon C N plus one upon I N whole into N one. Clear? ठीक। अब देखो यहां पर क्या करना है, तुम बताओ क्या करते हैं हम लोग, एन और पी बहुत करीब होते हैं ना, ठीक है, तो यहां पर हम एन को पी मान सकते हैं, ठीक है, तो हम ये बोलेंगे since N is very near to P, near to P, तो यहां पर जहां जहां एन दिख रहा है सबको आप पी से रिप्लेस कर दो, तो ये हो जाएगा one upon C P minus one upon O P into N two, ये आपका one upon C P plus one upon I P whole into N one. Clear? ठीक है। अब देखो यहां पर जो सीपी है मतलब रेडियस ऑफ कर्वेचर, वो आपका क्या होगा, नेगेटिव होगा ना, और जो ओपी है ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, ये भी क्या होगा, नेगेटिव होगा ना, और ये जो आपका पीआई है ये इमेज का डिस्टेंस, ये पॉजिटिव होगा क्योंकि ऑब्जेक्ट के अदर साइड में है, मतलब आपका आर और you negative होगा और वी पॉजिटिव होगा। ठीक है, आओ देखो ध्यान से आप लोग यहां पर, यहां देखो one upon CP minus R minus one upon OP, OP मतलब minus U N two, clear, equal to one upon CP minus R plus one upon IP, IP क्या है आपका, plus V into N one. ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, अंदर मल्टीप्लाई करके आर एक तरफ और आपका यू और वी एक तरफ। क्लियर? तो एक काम करते हैं, देखो ध्यान से, यहां पर पहले तो एक काम करो, मल्टीप्लाई करो, ठीक है, आओ देखो ध्यान से, एन टू मतलब ये हो जाएगा minus N two by R, ये देखो ये हो गया प्लस, तो N two by U plus N two by U, ठीक है, फिर उसके बाद इक्वल टू यहां पर क्या होगा, minus N one by R ठीक है, और ये आपका plus N one by V. Clear? Now अब देखो ध्यान से, यहां पर क्या करोगे आप, यहां पर आप करोगे इसको इधर और इसको इधर, तो यहां पर ध्यान दो, ये इधर आएगा तो plus N one by R हो जाएगा, ये तो यहीं पर है, minus N two by R equal to N one by V, और ये इधर minus N two by U. Clear है ये चीज? अब देखो यहां पर एलसीएम आया आर, तो ऊपर आएगा N one minus N two equal to N one by V minus N two by U. अब देखना यहां पर सेम पैटर्न फॉलो होगा। इस बार refraction कहां से कहां हुआ है? आपके डेंसर से रेयरर में हुआ है, मतलब टू से वन में हुआ है। तो फाइनल मीडियम कौन सा है आपका? वन। तो आपका टू से वन मतलब N one minus N two upon R, फिर एन वन के साथ वी और फिर आपके एन टू के साथ यू। देखो N one minus N two upon R equal to N one upon V minus N two upon U. तो याद रखना आप लोग, यहां पर फॉर्मूला जब भी आपको लिखना हो तो पहले देखो कि कहां से कहां रिफ्रैक्टिव, कहां से कहां refraction हो रहा है। अगर आपका टू से वन में हो रहा है तो वन हो गया फाइनल मीडियम, है कि नहीं, और टू इनिशियल मीडियम। तो टू से वन मतलब N one minus N two, final minus initial, ऐसा। तो N one minus N two upon R, फिर जो पहले लिखा हुआ है उसके साथ वी होगा और जो बाद में लिखा हुआ है उसके साथ यू होगा। ठीक है, इस पैटर्न को फॉलो करना है। क्लियर है? तो ये मैंने आप लोग को derivation करा दिया आपके convex spherical surface के थ्रू refraction का, है ना। तो ये डेरिवेशंस आपके एग्जाम में आते हैं, तो बिल्कुल ध्यान से बस एक दो बार प्रैक्टिस कर लोगे ना तो अपने आप आपको चीजें समझ में आ जाएंगी। ठीक है, तो एक काम करें, पहले आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लें। चलो, तो अब जो है, अब जो अपना Next Video रहेगा ना, उसमें मैं आपको बताऊंगा कि refraction through concave spherical surface कैसे करते हैं, है ना। वहां पर भी आपको सेम पैटर्न ऑब्जर्व होगा। ठीक है, तो बस ऐसी ही वीडियो को देखने के लिए क्या करना है आपको, सिंपल magnet brains डॉट कॉम पे जाएं या फिर जो Magnet Brains का यूट्यूब चैनल है वहां पर आप जाएं। वहां पर आपको ऐसे बहुत सारे कोर्स मिलेंगे जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपने एक दो टॉपिक पढ़ लिया तो फिर कोई कूपन लगाना पड़ रहा हो, कोई पेमेंट करना पड़ रहा हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहाँ पर सारा कंटेंट बिल्कुल क्वालिटी कंटेंट आपके लिए बिल्कुल फ्री अवेलेबल है।
ठीक है, तो बस अंत में यही कहूंगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो और अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो आप इसको लाइक ज़रूर करें, और अगर आप चैनल में नए हो तो आप इसको जल्दी सब्सक्राइब करें ताकि कोई भी अपकमिंग वीडियो हो वो आपसे बिल्कुल मिस ना हो, और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी करें ताकि उनको भी इसका फ़ायदा मिल पाए। Thank you.